तो हेलो फ्रेंड्स, आ गया मैं एक और न्यू वीडियो के साथ। तो इस टाइम पे आप मेरे स्कोर देखोगे तो लगभग लगभग 9000 होने ही वाला है और ग्रैंड मास्टर इस टाइम पे दिख रहा है 13600 के समथिंग में। मतलब कि लगभग लगभग मेरे को 5000 स्कोर प्लस करना पड़ेगा तब जाके मैं ग्रैंड मास्टर जा पाऊंगा। और हाँ, एक चीज़ आप लोग मेरे को जरूर से इस टाइम पे कमेंट करके बताना कि अभी के टाइम पे बी आर रैंक में आपका कितना स्कोर है, ये चीज़ ज़रूर से कमेंट करके बताना। तो फिर चलो सीधा आपको मैं एक गेम में लेके चलता हूँ। ओके, तो चलो फाइनली यार अपना गेम तो स्टार्ट हो चुका है। अब इस टाइम पे सबसे पहले तो मैं देखूंगा कि मेरा सप्लाई क्रेट कहाँ पे बना है। ये क्या देख रहा हूँ भाई, स्टार्टिंग से ही वेंडिंग मशीन में ऑफ आया है भाई। तो यहाँ पे मैं अपना सप्लाई क्रेट सबसे पहले जाके लूटूंगा। और हाँ, एक चीज़ मैं आपको बताना ही भूल गया, कल के वीडियो में मैंने पूछा था कि कौन से गन में मैं वेपन ग्लोरी टाइटल पुश करूँ, मतलब कि मैं एम फोर्टीन में पुश करूँ या फिर ग्रोजा में पुश करूँ। अब ये दोनों चीज़ में मेरे को चूज़ करना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट लग रहा था, क्योंकि अगर आपको पता होगा तो मेरे को एम फोर्टीन भी चलाना काफी ज्यादा पसंद है और ग्रोजा भी चलाना काफी ज्यादा पसंद है। और ये दोनों ही गन ऐसा गन है जिसमें मैं ऑलरेडी इंडिया का टॉप वन का टाइटल ले चुका हूँ, टॉप हंड्रेड का नहीं, टॉप वन का टाइटल ले चुका हूँ। मैं एम फोर्टीन में सबसे पहले लिया था, उसके बाद ए डब्ल्यू एम में लिया था टॉप वन का टाइटल, उसके बाद फिर मैंने लिया था ग्रोजा में। तो अभी मैं सोच रहा हूँ कि ग्रोजा में दोबारा पुश किया जाए, क्योंकि उस वाले वीडियो में ज़्यादातर कमेंट मेरे को दोनों ही देखने को मिला यार। ये चीज़ चूज करना मेरे लिए सच में काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट था, लेकिन लग रहा था मेरे को थोड़ा सा क्वांटिटी ग्रोजा की तरफ ज़्यादा गया है ऐसा करके, तो इसलिए मैंने ग्रोजा को चूज किया है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आज मैं आपके लिए एक ऐप लाया हूँ जो आपको चांस देता है आठ हजार आठ सौ अठासी रुपए विन करने का। तो इस ऐप का नाम है बेट वीजा एंड बेट वीजा सभी को दे रहा है five hundred rupees sign up bonus. लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप मेरे प्रोमो को D C M twenty four use करोगे तो आपको मिलेगा फाइव और फ्री स्पिन, जिसका मतलब आपके चांसेस डबल हो जाते हैं और आप बिना किसी डिपॉजिट के साइन अप कर सकते हैं। बेट वीजा पे आप स्पोर्ट ट्रेडिंग कर सकते हो, लाइव मैचेस देख सकते हो और भी बहुत सारे गेम खेल के पैसा कमा सकते हो। और सिर्फ इतना ही नहीं, आप इसमें अपने दोस्त को रेफर कर सकते हो, जिससे आपको और आपके दोस्त को तीन सौ रुपए मिलेंगे और ये अनलिमिटेड है। इसका मतलब आप जितने चाहे उतने लोगों को रेफर करके पैसा कमा सकते हो और इसमें विड्रॉल एंड डिपॉजिट कभी भी कर सकते हो। ये twenty four into seven available रहता है एंड इसका विड्रॉल काफी फास्ट है। इंडिया में जितने भी सारे वेबसाइट है उनके कंपेरिजन में इसमें बहुत ही जल्दी विड्रॉल हो जाता है। तो फटाफट साइन अप करो आप फाइव हंड्रेड रुपीज बोनस और इसमें आप मिनिमम हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट कर सकते हो एंड थाउजेंड रुपीज विड्रॉल कर सकते हो। और इसमें एविएटर गेम कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करके एक करोड़ तक विन कर सकते हो। और इसके ब्रांड एम्बेसडर सेक्स फैब्रिगरेस है जो कि स्पेन के एक फुटबॉल प्लेयर है। और इसमें आपको fifty percent live casino and sports and crush game के बोनस भी मिलेगा, twelve percent cricket bonus and live casino daily मिलेगा, one point two percent sports and casino rebate daily मिलेगा। इसके अलावा डेली रिबेट एंड कैशबैक आपको ट्वेंटी फोर बाय सेवन हमेशा मिलेगा और ये hundred percent safe and trusted है। तो अभी ज्वाइन करो बेट वीजा एफिलिएट प्रोग्राम और मंथली लाखों में कमाओ बिना किसी इन्वेस्ट के। तो फिर अभी ज्वाइन करो बेट वीजा पाँच सौ रुपीज बोनस के लिए एंड मेरा promo code D C M twenty four use करके चांस पाओ आठ हजार आठ सौ अट्ठासी रुपए विन करने का। और उसके बाद ज्वाइन करो एविएटर गेम कॉन्टेस्ट जिसमें आप एक करोड़ तक विन कर सकते हो। तो डाउनलोड लिंक आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा।
अब इधर के साइड पे मेरे साथ ही साथ एक बंदा उतरा था, अब इससे फाइट करने के लिए मैं इधर के साइड पे आ गया। ओके, इसको मैंने डैमेज तो दिया, काफ़ी ज़्यादा बंदा वाल लगा लिया भाई। अच्छा हुआ इसके पास नैरी कैरेक्टर नहीं है, लेकिन दिक्कत वाली बात यह है कि मेरे पास ज़्यादा एमओ भी नहीं है एके में। भाई ये तो क्रोनो लगा के खेल रहा है भाई। ओके चलो फाइनली बंदा फिनिश हो चुका है इस टाइम पे। फैक्ट्री के साइड पे फायर तो आ रहा है, उधर के साइड पे भी बंदे फाइट कर रहे हैं, लेकिन हम लोग अभी के टाइम पे तो उधर के साइड को थोड़ा सा इग्नोर करेंगे। इधर कोई बंदा दिखेगा तो मारने का ट्राई तो कर रहा हूँ, लेकिन बंदा उधर स्पॉट ही नहीं हो रहा है। तो चलो इधर मार्स इलेक्ट्रिक की तरफ ही चलते हैं, क्योंकि उधर के साइड में मेरे को और भी बंदे जाते हुए दिखे थे। एक दो बंदे तो गए थे मेरे ख्याल से मार्स इलेक्ट्रिक पे। छोड़ो यार, चाहे जितने भी बंदे गए हो, लेकिन मेरे ख्याल से इधर एक ही बंदा बचा रहेगा। मतलब दो तीन बंदे अगर गए होंगे तो एक ही बंदा बचेगा ना, उनका फाइट होगा तो लास्ट वाला बंदा ही सरवाइव करेगा। अब ओके, इधर के साइड पे मेरे को ग्लू वाल तो लगा दिख रहा है, लेकिन बंदा तो मेरे को नहीं दिख रहा है। मेरे ख्याल से अगर यहाँ से मेरे को एक किल और मिल जाएगा ना तो इजी हो जाएगा गेम जो है वो। इजी इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मेरा टारगेट जो रहता है आठ से दस किल करने का रहता है, और स्टार्टिंग के जोन में ही मतलब कम से कम मेरे को दो किल तो चाहिए, दो से तीन किल। स्टार्टिंग के जोन बोलूँगा तो गलत हो जाएगा, मतलब कि टॉप ट्वेंटी आने से पहले मेरे को दो से तीन किल करना है, ऐसा मेरा टारगेट रहता है। फिलहाल ऐसा खेलना थोड़ा सा रिस्की भी हो सकता है, क्योंकि बाकी लोग अगर आप किल कर सकते हो तभी ऐसा खेलो ना, थोड़ा बहुत नहीं तो फिर सर्वाइव करके खेलो, लास्ट में फाइट लो। आ, चलो ठीक है, इधर एक मेरे को शॉर्ट रेंज का गन तो मिल चुका है। तो यहाँ पे मेरे को कोई बंदा दिख तो नहीं रहा है बाकी। चलो ठीक है, मैं लूट वगैरह थोड़ा बहुत और करता हूँ। ओके, ये रहा बंदा, और फाइनली बंदा दिखते साथ ही फिनिश हो चुका है। मतलब इतना गंदा स्प्रे किया ना भाई, एक एक इस पे बॉडी बॉडी दे मारा। तो चलो अभी इधर से एक ग्रोजा एक्स परचेस करते हैं फिलहाल तो। अरे यार इधर तो ग्रोजा आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है, अवेलेबल ही नहीं है भाई। अब यहाँ पे मेरे पास पैसे तो है, लेकिन मैं सामान जो है वो ख़रीद नहीं सकता क्योंकि वो आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है। इधर बाकी चीज़ जो है वो ख़रीद लेते हैं। और ग्रोजा एक्स मतलब अब मेरे को पिंक वेंडिंग मशीन से मिल सकता है, अगर वो वो भी लेट में गिरता है, तुरंत नहीं गिरता है। चलो कोई बात नहीं, इधर से मैंने तो बाकी चीज़ें परचेस कर लिया, चीप तो मेरे को चाहिए नहीं। चलो इधर से निकलते हैं अभी। ओके, तो इस टाइम पे मैंने ड्रॉप तो चार्ज कर लिया है फाइनली। इसमें अगर ग्रोजा एक्स मेरे ख्याल से निकलता नहीं है भाई, लास्ट वाले जोन में ना ड्रॉप में, नॉर्मल वाले ड्रॉप में भी चांस रहता है ग्रोजा एक्स मिलने का। बाकी अभी तो स्टार्टिंग ही है, लेकिन एक चीज़ मेरे को समझ नहीं आया, इसमें स्पीड ही निकल आया भाई। चलो ठीक है, इसको ही उठा लेते हैं। लेकिन सच बात बताऊँ ना तो ये सब गन मेरे को वो मार्क्समैन जो राइफल आता है ना वो चलाना मेरे को पसंद तो नहीं है। इधर एक बंदा अपना गाड़ी चेंज कर लिया भाई, ये तो मॉन्स्टर ट्रक ले लिया भाई, अच्छा खासा इसके पास वो गाड़ी था, लैम्बोर्गिनी था। एक मिनट, ये बंदा मेरे मुंह के सामने उस बंदे पे फायर कर रहा है। वो ए डब्ल्यू एम का एक शॉट मेरे ख्याल से ए डब्ल्यू एम चला रहा था, उसका एक शॉट मारा तब मेरे को पता चला इधर और भी बंदे हैं भाई। तो चलो अभी इधर एक और दुकान तो आ चुका है, इसमें से हम लोग एक ग्रोजा परचेस करते हैं। ओके, एक बंदा इधर, भाई मरता क्यों नहीं है भाई ग्रो भाई एसवीडी के इतना कम डैमेज क्यों जा रहा है यार, ये बात मेरे को समझ नहीं आ रहा है। मतलब पचास साठ साठ का उसको डैमेज जा रहा था। भाई इसका नेट नहीं चल रहा है क्या? वो कहाँ से कहाँ गया भाई एक ही पल में? नेट नहीं चल रहा है मेरे ख्याल से इसका। ओके बंदे का सच में नेट नहीं चल रहा है भाई, मेरे को लगा ही क्योंकि वो अचानक से आगे चला गया, मैं उस पर फायर ही कर रहा था, वो एकदम से मतलब उधर सीधा आ गया, तब मेरे को थोड़ा सा डाउट हुआ। चलो ठीक है, इस टाइम पे मैंने ग्रोजैक्स तो परचेस कर लिया, फाइनली मेरे को मिल भी चुका है, चार किल हो चुका है। तो अभी मेरे को कम से कम दो किल करना है। एक बंदा तो इधर है, ये मारता हूँ एक बार, अगर उसका वाल टूटा तो। अबे ये कौन मार रहा है भाई? चलो इसका सोनिया एक्टिव हो चुका है, बंदा डाउन हो चुका है, रिवाइव तो हो जाएगा मेरे ख्याल से। एक मिनट इसका वाल तोड़ते हैं। अरे यार इसका वाल तो अंबुजा सीमेंट वाला है। अब इस टाइम पे ना काफ़ी लोगों के दिमाग में एक डाउट रहता है कि आखिर हमको मैक्स वेपन ग्लोरी लेने के लिए कितना किल करना पड़ता है। तो ये चीज़ चलो मैं क्लियर कर देता हूँ। देखो अगर आप एक बॉडी एक हेड मार रहे हो तो फिर आपको दो किल चाहिए, या फिर अगर आप बॉडी बॉडी मार रहे हो तो मिनिमम मेरे ख्याल से तीन किल चाहिए, तब जाके आपको हंड्रेड का वेपन ग्लोरी प्लस मिलेगा। और ये बीस हज़ार के बाद फिर अस्सी अस्सी मिलने लगता है, बीस हज़ार से पहले हर गेम में आपको सौ मिल सकता है अगर आप लेना चाहो तो। लेकिन हाँ वही है यार, एक हेड शॉट और एक बॉडी शॉट से अगर आप दो किल कर दोगे तो आपको मैक्सिमम प्लस मिल जाएगा वेपन ग्लोरी। लेकिन अगर आप दो बॉडी शॉट से किल करते हो तो उसमें मैक्सिमम नहीं मिल पाता है, आपको तीन किल करना पड़ेगा अगर आप बॉडी बॉडी मारते हो तो। अब इस टाइम पे देखोगे तो मैं मरते मरते बचा हूँ भाई, मतलब यहाँ पे मैं थोड़ा सा किल के चक्कर में आ गया था। बाकी वैसा मैं इसलिए कर रहा था क्योंकि मेरे पास अगर आप नोटिस करोगे तो पोर्टल भी था प्लस लॉन्च पैड भी था, तो मैं ईजिली जोन में जा सकता था। अब यहाँ पे देखो ये विशाल भाई को मैंने फिनिश कर दिया इस टाइम पे, और देखते ही देखते मेरे छः किल भी कंप्लीट हो चुके हैं। अब ये लेफ्ट साइड वाला बंदा भाई, चल भाई तू भी जा। अब इस टाइम पे आप लोग पता नहीं नोटिस कर रहे हो कि नहीं, ग्रोजा एक्स का बॉडी का डैमेज देखो भाई कितना ज्यादा बॉडी डैमेज जा रहा है भाई। प्लस मैं मारो लगा के खेल रहा हूँ इसलिए इतना पैंतालीस पैंतालीस प्लस जा रहा है बॉडी डैमेज, नहीं तो फिर मेरे ख्याल से पैंतीस से चालीस के बीच में रहता भाई। लेकिन एक बात तो है यार, ग्रोजा एक्स जितना बॉडी मार रही है ना, कभी कभी तो स्कार उतना का हेड भी नहीं मारती भाई इतना लॉन्ग रेंज में। अब इस टाइम पे आप लोग खुद ही सोच के देखो, जब मैं इतना ईजिली किसी बंदे को बॉडी शॉट से मार दे रहा हूँ, मतलब पता ही नहीं चल रहा है उसको, एक स्प्रे में बंदा मर जा रहा है, तो मैं क्यों ट्राई करूँ हेड मारने का? क्योंकि हेड मारने का थोड़ा सा भी अगर आप ट्राई करोगे ना तो आपका थोड़ा सा एम ऊपर की तरफ जाएगा और एम भटक जाता है। थोड़ा सा ड्रैग मारता हूँ मैं, कब हेड मारने का ट्राई करता हूँ पता है, विदाउट स्कोप, मतलब सामने सामना बंदा रहता है तो उसको मैं ड्रैग शॉट मारने का ट्राई करता हूँ और उसको लगता भी है। लेकिन अगर मैं कहीं स्कोप खोल के मारा किसी बंदे को तो भूल जाओ कि उसको मैं बॉडी मतलब हेड शॉट मारूंगा, ओनली बॉडी मारता हूँ वैसे सिचुएशन पे, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरा हेड शॉट के चक्कर में बॉडी शॉट भी मिस हो। और एक सच बात बताऊँ तो इसके पीछे एक जेन्युइन रीजन भी है भाई, मैं बॉडी शॉट से किसी बंदे को इतना आसानी से मार देता हूँ ना, कई बंदे उतना आसानी से हेड शॉट मार के भी उस बंदे को नहीं मार पाएंगे, इतना आसानी से मैं बॉडी शॉट से स्प्रे करके उस बंदे को फिनिश कर देता हूँ। अभी देखो आपके सामने एक बंदे को फिनिश किया, इसको हवा नहीं लगा होगा भाई, उतना जल्दी मैंने इसको फिनिश किया। अब चलो ठीक है, मेरे को छोड़कर दो बंदे और बचे हैं। लेकिन हाँ, इस टाइम पे मैं एक बात जरूर से बोलना चाहूँगा, देखो मैं एक रैंक पुशर प्लेयर हूँ भाई, ना कि हेडशॉट प्लेयर हूँ। मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता किल मेरे को कैसे भी मिल रहा है, बस मेरा रैंक प्लस होना चाहिए, ये चीज़ मेरा फोकस रहता है उस चीज़ में। एक और बंदा दिखा, ये देखो इसको हवा तक नहीं लगा होगा ये भाई, मतलब ये जब तक पीछे मुड़ के वाल लगाता मेरे को पीछे से पड़ रहा है तब तक वो बंदा ऑलरेडी फिनिश हो चुका है, उसको मौका तक नहीं दे रहा हूँ मैं भाई। इतना आसानी से मतलब बॉडी से भी आप लोगों को फिनिश कर सकते हो। लेकिन हाँ, एक बात मज़ेदार आपको मैं बात बताता हूँ, आपको यकीन नहीं होगा, चाहो तो आप ट्राई करके देख सकते हो तभी आपको यकीन होगा। जितना हेडशॉट मारने के लिए थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ता है ना, उससे थोड़ा सा आधा आपको बॉडी शॉट मारने के लिए भी प्रैक्टिस करना पड़ेगा। मतलब स्प्रे आपको किस तरह से करना है कि आपका जो गोली रहेगा वो रिकॉइल ना हो, ये चीज़ पे थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ता है, तब जाके इतना अच्छे से आप स्प्रे कर पाओगे जितना कि अच्छे से मैं कर पा रहा हूँ। तो फिर चलो देखते ही देखते ये बंदे को देखो मैं डाउन तो कर दिया हूँ, एक हेड मारा, बंदे को उठने के लिए दे दिया। अब यहाँ पे मैं इसको ग्रोजा से फिर से मारूंगा। ओके तो चलो फाइनली ये वाला बंदा भी फिनिश हो चुका है और देखते ही देखते हुए मेरे को इस वाले गेम में बुइया ही मिल चुका है भाई। मतलब मेरे को कुछ करना ही नहीं पड़ा है, दस किल मेरा ऐसे ही हो गया है भाई, इतना मतलब इजी पीजी दस किल करके मैंने बुइया ले लिया और फाइनली इसमें मेरे को थर्टी वन का प्लस मिला। तो फिर यही था आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।